जय Hind. Platform by Navin Kumar Singh private limited में आपका स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती आगामी वैकेंसी यानी सिक्स टू एट के बारे में खास करके हम चर्चा करने जा रहे हैं, क्योंकि अक्टूबर मिड में कभी भी न्यू नोटिफिकेशन आ सकता है वैकेंसी का। एक लाख प्लस पोस्ट देने की बातें कही गई है, जिसमें बावन हज़ार प्लस पोस्ट सिर्फ सिक्स टू एट से रहना है और नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्थ का भी वैकेंसी रहेगा। लेकिन ये स्पेशल हम चर्चा करेंगे यहाँ पर सिक्स टू एट से रिलेटेड, क्योंकि हालांकि कई सारे वीडियो इससे पहले भी हम बना चुके हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अभी भी सिक्स टू एट से ही रिलेटेड पूछा जाता है। तो इसी संदर्भ में एक छोटा वीडियो होगा और कोशिश करेंगे कि जो भी छोटी मोटी कन्फ्यूजन हो उसको उसको हम दूर करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले तो इसमें आप देख रहे हैं कि कौन-कौन फॉर्म भर सकते हैं, अभी भी थोड़ा-थोड़ा कन्फ्यूजन इसको लेकर के है। इसके बाद सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का मामला अभी भी बना हुआ है। लैंग्वेज पेपर कौन-कौन छात्र चुन सकते हैं उससे रिलेटेड ये इशू है। और ग्रेजुएशन में कितना परसेंट मार्क्स होना चाहिए, चूँकि इससे रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चंस लगातार पूछे जा रहे हैं, इस लेकर के ये सवाल भी इसमें हम डाल दिए हैं। तो हम नीचे से ही स्टार्ट करेंगे कि ग्रेजुएशन में कितना परसेंट मार्क्स होना चाहिए। तो ग्रेजुएशन में आप ये मान लीजिए कि अगर ग्रेजुएशन में 50 परसेंट मार्क्स है तो जा कर के आप सिक्स टू एट में फॉर्म डाल सकते हैं। लेकिन ग्रेजुएशन के साथ में अगर पोस्ट ग्रेजुएशन भी आप किए हुए हैं तो वहाँ पर कंडीशन आपका 45 परसेंट पर आके रुकता है। 45 परसेंट आप रहेंगे तो जा कर के आप फॉर्म डालेंगे। ऐसे आपको 50 परसेंट निश्चित रूप से आपको चाहिए। इसके अलावा एक और अदर स्टेट के स्टूडेंट हमेशा क्वेश्चन करते हैं कि आ, सर अदर स्टेट वाले स्टूडेंट सीटेट में अगर 90 मार्क्स से कम है और आ, वो कैटेगरी में आते हैं तो क्या वो बिहार में आरक्षण का लाभ उनको मिल सकता है? तो पहले तो ये समझना है कि अदर स्टेट के जो स्टूडेंट हैं बिहार में वो जनरल में काउंट किए जाएंगे, उनको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिल पाएगा, इस लेकर उनको 90 मार्क्स लाना जरूरी है। चलिए हम आगे आते हैं मूल बातों पर कि कौन-कौन छात्र फॉर्म भर सकते हैं। तो इसमें देखना ये है कौन-कौन छात्र यहाँ फॉर्म भर सकते हैं। सबसे पहले तो सिक्स टू एट के संदर्भ में ग्रेजुएशन कंडीशन इसका है BEd oblique DElEd plus CTET paper two pass हो जाना, पास होना जरूरी है।
अगर ये कंडीशन है, ग्रेजुएशन साथ में बीएड या DElEd plus CTET paper two pass होना जरूरी है। ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट बीटेक किए हुए हैं, बीसीए किए हुए हैं, बीबीए किए हुए हैं, तो भी आपका साथ में बीएड किए हुए हैं अथवा डीएलएड किए हुए हैं प्लस सीटेट पेपर टू पास हैं, निश्चित रूप से फॉर्म आप भर सकते हैं। इसके अलावा जो मेन चीज़ है, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है, जहाँ कंफ्यूजन ज़्यादा होती है, इसके बारे में निश्चित रूप से हम चर्चा करना चाहेंगे कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर के। ये वाला आप पार्ट देखिए, इसमें थोड़ा आप हड़बड़ाना नहीं है, टाइम देकर देखना कि आखिर ये क्या है। ये एक्चुअली में है जो हमारे पास ये उपलब्ध है। ये देखिए, बिहार सरकार शिक्षा विभाग, बिहार सरकार का ये शिक्षा विभाग का एक नोटिस है। बिहार सरकार शिक्षा विभाग, ये अधिसूचना है, यानी अमेंडमेंट बिहार सर, सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा 2019 में लाई गई थी अमेंडमेंट, और इस अमेंडमेंट में ये चर्चा की गई है कि कॉम्बिनेशन से रिलेटेड, इस पर ध्यान देना है, कॉम्बिनेशन से रिलेटेड चर्चा किया गया है, इसी पर हम आपको लाते हैं और यहीं पर आपको थोड़ा गौर करना जरूरी है। अब यहाँ पर देखिए, उच्च प्राथमिक कक्षाओं, उच्च प्राथमिक कक्षा का मतलब हो गया आपका, उच्च प्राथमिक कक्षा का मतलब हो गया सिक्स टू एट, प्राथमिक कक्षा डायरेक्ट वन टू फाइव हो गया। उच्च प्राथमिक कक्षा का मतलब हुआ कि मध्य विद्यालय यानी सिक्स टू एट के लिए आवश्यकता अनुसार निम्नांकित विषय के पद पर शिक्षकों के नियोजन हेतु शैक्षणिक योग्यता निम्नवत होगी। अब देखिए इसमें तीन तरह का शिक्षक अब बनते हैं आपका सिक्स टू एट में। एक तो होगा कि जो कि साइंस के शिक्षक होंगे, साइंस और मैथ यहाँ कंबाइंड रूप से कहलाता है। दूसरा होगा कि सोशल साइंस के शिक्षक होंगे, तीसरा होगा लैंग्वेज के टीचर। अब यहाँ बात स्टार्ट होती है गणित एवं विज्ञान के शिक्षक, गणित एवं विज्ञान के शिक्षक, इनके लिए जो तीन चार कंडीशन दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है कि गणित, भौतिकी, रसायन में स्नातक होना चाहिए अथवा रसायन, वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान में स्नातक होना चाहिए अथवा बीसीए योग्यताधारी होना चाहिए अथवा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद मान्यता मानदंड तथा क्रियाविधि विनियम 2014 के तहत इंजीनियरिंग में स्नातक जिसमें विज्ञान और गणित की विशेषज्ञता हो को बीएड में नामांकन हेतु पात्रता निर्धारित की गई है। तदनुरूप तदनुरूप वैसे अभ्यर्थी जो इंजीनियरिंग से स्नातक जिसमें विज्ञान एवं गणित की विशेषज्ञता हो तथा बीएड या बीटेट उत्तीर्ण हो को स्नातक गणित एवं विज्ञान विषय में मध्य विद्यालय के शिक्षक के पद पर नियोजन के लिए योग्य समझा जाएगा। तो साइंस और मैथ वाले को कहीं कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसका पूरा मामला क्लियर है। अब हम आगे बढ़ते हैं।
जहां सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम स्टूडेंट को हमेशा बना हुआ रहता है, यहाँ आइए स्नातक, यहाँ पर देखिए स्नातक सामाजिक विज्ञान के शिक्षक, स्नातक सामाजिक विज्ञान के शिक्षक। यहाँ पर आप, यहाँ पर गौर करना है कि इतिहास, भूगोल, राजनीति शास्त्र, दर्शन शास्त्र, अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, यहाँ पर गृह विज्ञान की चर्चा नहीं है। समाजशास्त्र में स्नातक स्तर में किसी दो विषय में उत्तीर्ण, इनमें एक पठित विषय इतिहास या भूगोल अवश्य होना चाहिए। आ, ये 2019 में जो जारी किया गया था आ, उसके अकॉर्डिंग हम ये आपको बता रहे हैं। और जब New Vacancy आपकी आएगी, नोटिफिकेशन उसका आएगा, फिर दोबारा से इस चीज़ को क्लियर किया जाएगा। अगर उस समय कोई परिवर्तन होता है तो मेरे ख्याल से वहाँ पर आपको गौर करना होगा। जनरली क्या होता है कि इससे पहले जो चला आ रहा होता है, बहुत कम संभावनाएं होती है उसमें कटौती करने का। जहां तक बढ़ाने के संबंधित बात है तो बढ़ाया जा सकता है। तो जिन स्टूडेंट का कॉम्बिनेशन नहीं पूरा हो रहा होगा या कहीं पर भी प्रॉब्लम होगा, अगर आ, इस कमेंट बॉक्स में आप अपना मोबाइल नंबर के साथ कमेंट करते हैं और ऐसे स्टूडेंट की संख्या दो चार पाँच सौ होती है, तो अगर शिक्षा विभाग, बिहार सरकार शिक्षा विभाग जो इसके लिए अधिकृत है इसमें बदलाव के लिए, अगर उस तरह, क्योंकि अभी भी बहुत हजारों छात्र हैं जिनका कॉम्बिनेशन नहीं पूरा हो पाता है, तो वो छात्र जाकर के अपील कर सकते हैं शिक्षा विभाग से, मे बी शिक्षा विभाग उदारतापूर्वक इस पर कुछ विचार करे। ये तो आगे की बातें होंगी। अब इसमें एक चीज दिया हुआ है कि बीकॉम, यानी कि जिनका कॉमर्स बैकग्राउंड है, बीकॉम भी जिनका है, तो वो बीकॉम वाले स्टूडेंट भी एसएसटी सब्जेक्ट के लिए योग्य होंगे। एसएसटी सब्जेक्ट को चुन करके सिक्स टू एट में फॉर्म एसएसटी के लिए भर सकते हैं। और सबसे मज़ेदार बात है, सबसे ज़्यादा जरूरी है कि स्नातक भाषा में भाषा के शिक्षक शैक्षणिक योग्यता हिंदी के लिए स्नातक स्तर पर पठित हिंदी विषय अर्थात सहायक विषय अथवा प्रतिष्ठा के रूप में रखा गया हो, और अंग्रेजी के लिए स्नातक स्तर पर पठित अंग्रेजी विषय अर्थात सहायक विषय अथवा प्रतिष्ठा के रूप में रखा गया है। अब यहां पर गौर करना है, बहुत सारे ऐसे छात्र हैं कि सब्जेक्ट जो ग्रेजुएशन में आपका होता है उसके अकॉर्डिंग कॉम्बिनेशन नहीं भी बनता है दो पेपर का, लेकिन साथ में लैंग्वेज पेपर भी हमारा ऑनर्स अथवा सब्सिडी के रूप में रहता है। अगर सब्सिडी के रूप में यानी कि सहायक विषय के रूप में भी अगर इंग्लिश अथवा हिंदी अगर आप रखे हैं तो 100% आप लैंग्वेज के टीचर बन सकते हैं अकॉर्डिंग टू this.
तो इसलिए आ, कोई भी स्टूडेंट, चूँकि बहुत सारे ऐसे भी छात्र हैं कि हिस्ट्री ऑनर्स है, पॉलिटी और इंग्लिश सब्सिडरी में है, तो इन छात्रों के लिए दोनों का कॉम्बिनेशन बन रहा है। वो एसएसटी का भी कॉम्बिनेशन बन रहा है और लैंग्वेज का भी कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में हमको लगता है कि अगर लैंग्वेज में आप कंफर्ट फील करते हैं तो निश्चित रूप से वहाँ पर कंपटीशन लेवल बनिस्बत आपका कम होगा और सोशल साइंस में कंपटीशन लेवल सबसे ज़्यादा है। तो खास करके इस वीडियो बनाने के पीछे मकसद मेरा ये भी रहा है कि लैंग्वेज के बच्चों, चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो, अलर्ट करना कि आपके पास अच्छा अपॉर्चुनिटी है। अगर कॉम्बिनेशन में कहीं आपका इंग्लिश है तो इंग्लिश पेपर को लेकर के निश्चित रूप से आप आगे बढ़ सकते हैं। उसी तरीके से है संस्कृत भाषा के शिक्षक, संस्कृत में स्नातक या शास्त्री की डिग्री, उर्दू शिक्षक शैक्षणिक योग्यता आलिम की डिग्री अथवा उर्दू भाषा में स्नातक स्पष्टतया है। तो ये आपका स्पेशल कंडीशन है और इस कंडीशन को आप फॉलो करके आप फॉर्म डाल सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा फिर हम बैक होते हैं। आप देख लीजिए एक नोटिस है, इस नोटिस के अकॉर्डिंग स्टेट रिजल्ट डिले होने के वजह से अब बिहार शिक्षक बैच जो 22 सितंबर से 22 सितंबर से अपने समय अनुसार चलेगा तथा कूपन कोड टीचर 30 का लाभ आप 22 सितंबर तक बढ़ा दिया गया है। आप एक, एक बैच अनाउंस किया गया था ऑफलाइन और ऑनलाइन मोड में। ऑनलाइन मोड में platform by Navin Kumar Singh app पर, आज जिसमें कि सिक्स टू एट का साइंस और मैथ, एसएसटी, लैंग्वेज पेपर, इसके अलावा आपका नाइन टेंथ का भी, अलेवन ट्वेल्थ का भी, जिनका बहुत सारे ऐसे भी छात्र हैं कि सिक्स टू एट भी है, नाइन टेंथ भी है। वैसी परिस्थिति में कम्बो बैच ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में दिया गया था, फी दोनों मिला करके बहुत कम हो जा रहा था। तो वो बैच, उसमें एक ऑफर हम दिए थे टीचर थर्टी, टीचर में टीचर कंप्लीट कैपिटल लेटर और थर्टी में स्पेस बीच में नहीं होना चाहिए। टीचर थर्टी कूपन कोड लगा करके जो भी हमारा ऑनलाइन बैचेज है वो तीस परसेंट आपका फी में लेस हो जाता, तो उसका आप यूज करके बाय कर सकते हैं। और जो ऑफलाइन में करना चाहते हैं तो अब 22 तारीख से, चूंकि 21 तारीख को अब स्टेट का रिजल्ट आएगा, रिजल्ट के कारण ही दो दिन टाइम हम बढ़ा दिए हैं। आज इंट्रोडक्शन हुआ था, अब 22 तारीख से पुनः अपने समय अनुसार बैच चलेगी और इस ऑफर को 22 तारीख तक बढ़ा दिया गया है। और एक स्पेशल हम बता देना चाहते हैं कि एक स्पेशल ऑफर ऑफलाइन मोड के लिए हमारा दिया गया है 22 तारीख तक के लिए कि जो भी स्टूडेंट 22 तारीख तक यानी 22 सितंबर तक बैच बाय करते हैं तो उनको ऑफलाइन मोड में, जो कि हमारा सैदपुर मोड़ भिकना पहाड़ी पर बैच चलेगा, आ, कोई भी कोर्स अगर सिक्स टू एट का कोर्स आप लेते हैं, हमारा जो भी इसके लिए फ़ी है, इसी फ़ी में आपको नाइन टेंथ का भी बैच उपलब्ध रहेगा। एक ही पैसा दीजिए, दोनों का लाभ उठाइए। और तीसरा ऑफर इसमें यह है, दूसरा तीसरा ऑफर ये है कि दोनों क्लास का ऑनलाइन एक्सेस भी साथ में आपको फ्री मिलेगा। ऑनलाइन एक्सेस भी आपको साथ में फ्री मिलेगा। चौथा ऑप्शन ऑफर आपका ये है कि चार सौ निन्यानवे रुपया का हमारा ऑनलाइन जो एक स्पेशल अलग से बैच दिया गया था सामान्य अध्ययन का, ये भी ऑफलाइन में बिल्कुल फ्री आपको मिलना है। ये भी ऑफलाइन में बिल्कुल आपको फ्री मिलना है। तो ये चारों ऑफर आपका 22 तारीख तक के लिए लागू होता है। एक ही पैसे में चार ऑफर का आप लाभ उठा सकते हैं। दूसरा हम ये भी बता देना चाहते हैं, इसके बारे में जानना जरूरी है कि जिस तरीके से वन टू फाइव में क्वेश्चन का लेवल रहा है, तो हो सकता है कि इसी तरीके से सिक्स टू एट का भी लेवल निश्चित रूप से ट्वेल्थ लेवल, ग्रेजुएशन लेवल तक आपका टच कर सकता है, क्योंकि इसका क्वालिफिकेशन भी आपका ग्रेजुएशन तक टच कर रहा है, ट्वेल्थ तक टच कर रहा है। इस लेकर के हम क्या किए हैं कि जैसे साइंस और मैथ है तो उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और मैथ में नाइन टेंथ और अलेवन ट्वेल्थ के तीन अलग अलग टीचर मिलकर के खाली मैथ में हम दिए हैं कि इस लेवल को हम हंड्रेड परसेंट ट्वेल्थ लेवल तक टच कराएं और कंप्लीट छठा से आठवां एससीईआरटी और नाइन्थ क्लास से लेकर के एनसीईआरटी पैटर्न पर बेस्ट आपकी पढ़ाई होगी। यही चीज़ सोशल साइंस में भी किए हैं कि पाँच दिन आपको आठवां क्लास से ऊपर का क्लास और शनिवार रविवार को सिक्स सेवन एट का क्लास, यानी कि पूरे six seven six to eight के स्टूडेंट को भी ट्वेल्थ लेवल तक हम पढ़ाएंगे और नाइन टेंथ का तो लेवल ग्रेजुएशन तक आपका टच करेगा ही करेगा। तो जो भी स्टूडेंट हैं तो चूंकि पिछली बार वाले ही बात ना दोहराया जाए उसको लेकर, क्योंकि अब सब कुछ खुली किताब की तरह है, क्वेश्चन पेपर सारा इस बार जो एग्जाम हुआ है उपलब्ध है, एक बेस पहले से बना हुआ है, इस लेकर क्वेश्चन का लेवल निश्चित रूप से वहां तक आपका जाएगा। और साइंस मैथ वाले बच्चों को पाँच घंटा क्लास डेली करना है और बाकी सोशल साइंस वाले को चार घंटा क्लास करना है, लैंग्वेज वाले को एक से दो घंटा क्लास करना है। तो देख लेना है, कोशिश करना है कि आ, अगर आप क्वालिटी बेस्ड पढ़ाई चाहते हैं तो platform by Navin Kumar Singh app पर आप बैच बाय कर सकते हैं, नहीं तो हमारा सेंटर जो saidpurmore भिखना पहाड़ी ऑफलाइन मोड में स्थित है, यहाँ आकर के ले सकते हैं। और जो स्टूडेंट बाहर के हैं, चाहते हैं दो महीना ढाई महीने के लिए पटना आना, तो डायरेक्ट बैग एंड बैगेज आप आ सकते हैं। और दो महीना ढाई महीना अगर आर्थिक रूप से सक्षम है तो मेहनत कीजिए, हमको पूरा भरोसा है इस वैकेंसी का लाभ आप उठा सकते हैं। चलिए धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।